हाई इवरिवान गूड इवनिंग कैसे आप सब आई होप आप सब अच्छे होंगे तो दिन है आज मंगलवार और डेट है पंदर अगस्त तो सबसे पहले आप सभी को हैपी इंडिपेंडिन्स डे तो साम का टाइम है साम क्या मतलब दो भर और साम के बीच का टाइम है तीन बज़ रहें करीब और मैं यहाँ पे नास्ते की तयारी कर रहे हूं तो आज ये भी गए थे हॉस्पिटल लेकिन बस वही एक घंटे के लिए ही जाना था सिर्फ जंडा फैराना था तन में भी गया था तो उसको भी वही सात बज़े गया था ग्यारा बज़े चलाया तो मतलब कुछ नो कुछ खाने को चाहिए तो यहाँ पे मैं वही नास्ते की तयारी थोड़ी से जल्दी मैं लग गई थी और जो आज मैं नास्ता बना रही हूं उसमें थोड़ा सा टाइम भी लग जाता है तो इस वज़े से थोड़ा सा जल्दी मुझे तयारी करनी पड़ी तो यहाँ पे मैंने गेहूं का आटा लिया है और सबजियों में मैंने बीन्स, टमाटर, प्याज, खीरा, हरी मिर्च और हरा धनिया यह सब कट किया है तो गेहूं के आटे का मैं चीला बना रही हूं बहुत ही सिंपल सा है कुछ नहीं इसमें मतलब बहुत जादा बनाने मे जंजट नहीं है सिर्फ टाइम लगता है यही है इसमें मैंने सारी सबजियां मिला दी है और मसाले में मैंने थोड़ा सा गरम मसाला थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और नमक काली मिर्च मिला था थोड़ा सा जीरा पाउडर बस यहाँ पे तवे पे डाल दिया है तो पर बना रही हूं तो सबसे पहले पापा को दूगी तन मैं नहीं खाएगा क्योंकि उसके लिए मैंने सुबह मैगी बनाई थी स्कूल में टिफिन वगरा हुआ नहीं तो आने के बाद घर पे मैगी खाया है उसके बाद जो है अभी कोट के वो खाना खाया है तो उसके लिए बना रही हूँ सिर्फ हम तीन लोग के लिए और इधर मैंने चाय भी रख दिये तो चाय और यह चीला मैंने पापा को दे दिया था अब भी यहाँ पे इनके लिए निकाल रही हूँ तो वही है धीरे धीरे बन रहा है तो थोड़ा सा वेट करना पड़ रहा है तो एक एक ठो लगता है ऐसे भी मैंने जितनी सब्जियां डाली थी ना तो ये टेस्टी लग रहा था नास्ता वगरा करने के बाद यहां पे मैं आगे हूं चावल को साप करने तो थोड़ी देर मैं टीबी देखी मतलब वही चाय पीते पीते डेली का ही है हम लोग एक देर घंटा क्राइम पेट्रोल देखते हैं ये तो पूरा मतलब 6-7 बचे तक देखते हैं मुझे भी कभी कभी अच्छा जो लग जाता है जो एपिसोड तो मैं भी देखने बैठ जाती हूं नहीं तो फिर अपना काम करती हूं तो यहां पे चावल को सूप से फटक दे रही हूं छोटे छोटे कीड़े पढ़ जाते हैं इसको मतलब एक बार तो मंजुवांटी साफ करती हैं फिर से मुझे दुबारा इस तरह से भटकना पड़ता है तो चावल वगरा साफ करने के बाद मैंने दिया बत्ती की सबजी वगरा कट कर की और यहां पे अब बना रही हूं रात का खाना तो रात के खाने में यही आलू और परवल का भुजिया बनेगा और पराठा बनेगा तो भुजिया बनता है ना तो पराठा वगरा ही बनता है और या तो फिर जैसे मसाले वाली सबजी बनाती हूं तो रोटी वगरा बनाती हूं तो बहुत ही सिंपल सा भुजिया भी बनता है सिर्फ इसमें जो है हल्दी पाउडर नमक मिर्च पाउडर डालती हूँ और कुछ नहीं टमाटर डाल देती हूँ बस यहाँ पे पूजा के बरतन में ले आई हूँ तो यहाँ इसको भी धोले रही हूँ क्योंकि ना सुबह सुबह जो है टाइम ने मिलता है सुबह भी नाती हूँ तब भी या फिर सारा काम करने के बाद भी नाती हूँ ना तो भी जैसे बरतन वगरा सब धूले रहते हैं तो शिर्फ मंदिर की सफाई करके पूजा करनी होती है इतना टाइम बच जाता है वरना फिरना सुबह जब लेट हो जाता है ना आने में तो ये सारे काम करने में बड़ा आलस आता है तो मैं रात को ही अकसर करके रात को ही दुलेती हूँ कभी जब ऐसा होता है कि रात को जादा काम होते हैं जादा बीजी रहती हूँ तो यह काम छूट जाता है फिर सूबह होता है तो यहाँ पे मैंने सारे स्क्रबर वगरा अलग ही रखती हूँ पूजा के बरतन धोने के तो आज इसको भी इसमें थोड़ा सा पानी जम गया था तो इन सबको धो के अच्छे से यहीं पे रख दूँँगी थोड़ा सा पानी निकल जाएगा तो थोड़ी दिर बाद रख दूँगी तो बस यहाँ पे बना रही हूँ पराठे यह ट्रियंगल वाले तो यही पराठे सबको ज़्यादा पसंद आते हैं एक मैं और बनाती हूँ जैसे दो रोटियों को एक में सटा के तेल लगा के एक में चिपका कर बनाती हूँ वो भी मुझे अच्छा लगता है लेकिन इन लोग को न यही वाले पराठे ज़्यादा अच्छे लगते हैं तो पापा को खाना दे दिया था तनमे को दे दिया था यह अभी कहीं गय थे आये नहीं थे फोन तो किया था लेकिन अभी उनको आने में थोड़ा सा टाइम था तब तक मैं यहाँ पर यह सब साफ सफाई कर ले रहे हूँ थोड़ा बहुत पराठे वगरा रख दूंगी यह आएंगे तो तब ही फिर मैं और यह दोनों लोग साथ में खाया जाएगा तो यहाँ पर चौका बेलन यह सब साफ कर ले है और किसी ने मुझे कमेंट किया था कि बरतनों के साथ इसे नहीं धोना चाहिए तो मुझे तो मतलब इसके बारे में नहीं पता है लेकिन जब गंदे जादा रहते हैं तो साबुन से ही दोना पड़ता है पानी से दोती हूँ तो मेरा मन नहीं भरता है जैसे साबुन से साफ कर देती हूँ तो यह होता है कि बिल्कुल साफ हो गया है फिर यहाँ पे बिंस लेके बैठ गए हूँ यही कट करने थोड़ा सा टाइम वही बचा था तो इनके आने में टाइम था तो जब तक यह आये नहीं थे तब तक सोचा कि यह सुबह वाला काम भी मैं खतम कर लेती हूँ तो बिंस भिंडी यह सब चीजे ना मैं रात को ही कर लेती हूँ रात को ही कट करके रख देती हूँ तब तक यह आ गए थे सबजी कट करते ही तो फिर यहाँ पे खाना ले लिया है मैं तन में और ये सब लोग साथ ही में बैठे हैं लेकिन वीडियो में ये लोग नहीं आ रहे हैं सिर्फ मैं ही हूँ तो साथ बैठे तो साथ में ही थे लेकिन जब मैंने वीडियो स्टार्ट किया तो सब लोग हट गए सिर्फ तन में उधर बैटा हुआ था तो होता है ना कि मतलब जितने आसानी से हम लोग आ जाते हैं कैमरे के सामने उतने आसानी से सब लोग नहीं आना चाहते हैं तो मैं किसी को बहुत जादा वो भी नहीं करती हूँ कभी कभी आ जाते हैं कभी नहीं आते हैं तो यहां पे मैं अपने लिए पराठे सबजी और चाच लेके बैठी हूं तो चाच मुझे ना बहुत ही पसंद आता है यह मार्केट वाले चाच हैं घर के नहीं है तो मुझे अच्छा लगता है तो खाना पिना होने के बाद यहां पे किचन को कर रही हू क्लीन थोड़ा सा लेट भी हो गया था बस इनका वेट करने में ने तो काम मेरा जल्दी जल्दी ही हुआ था साम से खाना भी मैंने जल्दी ही बना लिया था लेकिन फिर वही है इनका वेट करने में थोड़ा सा इदर उदर होने में और हम लोग बात भी करने लगे इनके आ कूकर में डाल दे रहे हूं तो ये काम ना मैं सुबह के लिए कर रहे हूं क्यूंकि सुबह ना ऐसे कूकर में डाल धो के रखी रहती हूं तो बस रखना रहता है गैस पे ऐसे थोड़ा सा धोने में रखने में टाइम लग जाता है इनको थोड़ा जल्दी जाना होता है तो चूब काम हो गया है तो यह सब सब यहाँ पर तन्मय के लिए दूद गरम करें हूँ तो मेरा राद का सारा काम खतम हो चुका है बस अब जाओंगी बात्रूम हाथ मूँ धुलूंगी तो बस अब सोना रहेगा और सारे काम खतम हो चुके हैं तो वीडियो का एन भी यहीं पे कर रही हूं आज का ये छोटा सा वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताईएगा अच्छा लगा हो तो लाइक, सेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा तो मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में बाबाई, गुड नाइट